असलाम अलेकुम नाजीन हमारे पार सैमसंग का डिजिटल इंवर्टर नॉन फ्रॉस्ट अफिजिएटर मौदीज है इसका मॉडल आर्टी 38 है और ये ट्विन कूलिंग के नाम से जाना जाता है इस मॉडल पर हम पहले भी काम कर चुके हैं जिसमें मैंने आपको इसके इन्वर्टर कट एर्र के बारे में बताया था अगर आप चाहें तो वो वीडियो आप दुवार दे सकते हैं मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल जिएँगा अब भी हम इसके एक नए एर्र के बारे में बात करेंगे जो के कंप्रेसर एर्र है और आपको लिखाएंगे कि अगर किसी यूनिट का फुसुशन इस मॉडिल का कंप्रेसर ख़़ाब हो तो हम उसको कैसे डाइग्नोस कर सकते हैं अब आपको दिखाता हूँ इस तरह कंप्रेसर जो इसको औरज़नल कंप्रेसर था है वह यहां मौजूद है हम इस कंप्रेसर को दोबारा से कनेक करेंगे यह कहते हैं कर दे सकते हैं इसका थ्रीफेस कनेक्टर टीग है हम ने इसके डिस्चार्ज पाइप और सर्क्षन पाइपक डिसक्नेक कर दी है क्योंके हम इसको एक एक न्य इद mixture करेंगे जणा करकाके दखाएंगे करएंग तक क्योंकि Deck geht क्यों event कर सकते हैं प्यूंकर क्योंने क्यों करने कि सतर्कश। काफी वजुवाद हो सकती है एक तो कंप्रेसर खराब है ये वज़ा है जो भी हम चैक कराएंगे आपको दूसरी के युनिट में गैस नहीं है या पर सर्कुट का एरर है तो कभी कबार इसमें फरक करने में मुश्किल हो जाती है कि आपके पास कौन सा एरर है और युनिट में प्राउलम क्या है इस चीज को कंफर्म करने के लिए कि इसका कंप्रेसर ही फॉल्टी है हम आपको दिखाएंगी कि हम किस तरीके से इसको टेस्ट कर सकता है हम दुबारा इसके थ्री वे कनेक्टर को लगा देंगे इसमें अब यह प्रॉपर्ली दब दुबारा रिकनेक्ट हो गया है तो हम इसकी पावर सप्लाय को अन करेंगे पावर सप्लाय अन कर दिये अब हम इसके वापस सर्किट बोड पे आता है जैसे कि आप देश सकते हैं इसके दोनों सर्किट बोड में रेड लाइट ब्लिंक कर देए है इंवर्टर में भी इंवर्टर कार्ट में भी और यह में पीसी में भी तो पहले हम इसके इंवर्टर कार्ड की रेड लाइट की ब्लिंकिंग को काउं कर लेते हैं कि कितनी दफा ब्लिंक कर देए है वन तू थी तफ़ाद देख लेते हैं एन तू ठीक है तो इसका इन्वर्टर कार्ड आप अपनी रेड़ लाइड को ब्लींग कर रहा है और में पीची बीची बिलीच कर देखा यह नियुक्निय। तो मेंन PCB की जो red light है वो 10 टाइमS blink कर रही है ठीक है तो inverter card की light 3Times और main PCB की 10Times यह इस बात की confirmation करता है कि इसका जो compressor है वो खराब है अगर inverter card की light 3 बार blink करे और main PCB की light 10 बार blink करे तो आप इस बात से शोर होंगे कि इसका जो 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 इस तो दोनों कार्ट में अब लाइट ब्लिंग ने कर दिया है अब दोबारा नीचे आएंगे और इसका कंप्रेसर को रिप्लेस करेंगे इसका थ्री फेस कनेक्टर हमने रिमूब कर दिया फॉल्टी कंप्रेसर हमने निकाल दिया और इसमें हमने एक सही कंप्रेसर सेमसं का लगा दिया दियान रखें कि इसका थ्री फेस कनेक्टर सही तरीके से कनेक्ट वर्ना पर यह काम नहीं करें आउर सप्ला दोबारा आउन करेंगे और चैक करेंगे कि अब यह कर रहा है या नहीं जैसे कि आप दे सकते हैं कि इसके इन्वर्टर कार्ट की लाइट अब बिलिंग नहीं कर दे है वो कंटिनियूस से जल लिए और में पीसीबी की लाइट ओफ है यह इस बात की इन्वर्मेशन है कि इसका कंप्रेसर अब सही वर्क कर रहा है और अगर हम इसके सारे डिस्चार्ज और सक्षिन पाइट कर देंगे तो यह यूनिट प्रॉपर्ली वर्क करेगा और पूलिंग सही तरीक इसे करेगा इस वीडियो का यही मक्सदता है कि हम आपको दिखा सकें कि अगर कंप्रेसर अइरर है तो आप इसको कैसे डिग्नोज कर सकते हैं और वापके आपके अपका खराब है तो उसको रिप्लेस करके आप इस एर्र को रिमूव कर सकते हैं इसके साथ हमारे पास एक और रेफरिजेटर है तो डिफरेंट मॉडल का अब दी सकते हैं कि यह प्रॉपर्ली वर्क कर रहा है और यह उसकी डाट डिंक नहीं कर दिया और एक दो और रेफरिजेटर इंवर्टर रेफरिजेटर सेमसंग के जिनको हमने रिपेर कर दिया